Hello students, welcome back on my channel Vigyan World. तो आज हम स्टूडेंट स्टार्ट करेंगे टॉपिक रेस्पिरेशन। हम अपना चैप्टर कर रहे हैं लाइफ प्रोसेस, जिसमें न्यूट्रिशन हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था, ह्यूमन बींग्स में न्यूट्रिशन, अमीबा में, पैरामीशियम में और प्लांट्स में। ओके, तो रेस्पिरेशन स्टूडेंट्स, रेस्पिरेशन क्या होता है? ये एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें जो हमारा फूड है वो ब्रेक डाउन होता है और एनर्जी प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो respiration ability of any organism to break down food and to provide energy. तो स्टूडेंट्स मेनली ये दो टाइप का रेस्पिरेशन होता है आपका, एरोबिक रेस्पिरेशन और एनएरोबिक रेस्पिरेशन। एरोबिक जैसे नाम से इसके लग रहा है, which respiration which takes place in presence of oxygen, in O two presence, ठीक है, और anaerobic, anaerobic in O two absence. Oxygen की एब्सेंस में जो होगा वो एनारोबिक रेस्पिरेशन है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो होगा वो आपका है एरोबिक रेस्पिरेशन। तो स्टूडेंट्स मैं आपको बता देती हूँ कि जो भी रेस्पिरेशन की प्रोसेस है उसमें क्या होता है कि जो ग्लूकोज है आपके पास, हमने खाने में खाया है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन्स और भी जैसे अलग-अलग टाइप के न्यूट्रिएंट्स, तो सभी से उनके क्या बन जाएंगे, फाइनर पार्टिकल्स, स्मॉलर पार्टिकल्स बन जाएंगे। डाइजेशन की प्रोसेस मैंने आपको एक्सप्लेन की है कि माउथ में, स्टमक में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, हर जगह अलग-अलग पार्ट्स में डाइजेशन होता है, break down of the larger particles into the smaller food particles. तो हम स्मॉलर फूड पार्टिकल, ये कार्बोहाइड्रेट है ग्लूकोज, इसको ले लेते हैं। तो ये सारे फूड पार्टिकल्स ब्लड से मैंने बताया था आपको एब्जॉर्ब होके कहाँ चले जाएंगे, हमारी हर एक सेल में चले जाएंगे ब्लड के थ्रू, ठीक है। और ऐसे ही जो हम ऑक्सीजन लेते हैं तो ऑक्सीजन कहाँ चली जाती है, वो भी ब्लड लेके जाएगा हर एक सेल में। तो सेल में जाके ये रेस्पिरेशन होएगा। आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ी होंगी सेल क्या होती है, बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ। तो जैसे ग्लूकोज है, ये सेल्स में रेस्पिरेशन होगा, ये जैसे सेल्स के साइटोप्लाज्म में रेस्पिरेशन होगा, ठीक है। तो ग्लूकोज से, ग्लूकोज एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल है स्टूडेंट्स, कितने कार्बन का, छः कार्बन का है। इससे बनेगा पायरुवेट। क्या बनेगा इससे, पायरुवेट। ये सभी में बनेगा, चाहे एरोबिक हो चाहे एनएरोबिक हो। तो पायरुवेट स्टूडेंट एक थ्री कार्बन मॉलिक्यूल है। तो आप सोच रहे होंगे कि ये छः कार्बन का, ये तीन कार्बन का, तो तीन कार्बन कहाँ चले गए स्टूडेंट्स, ये दो बनते हैं पायरुवेट के मॉलिक्यूल्स। ओके, उसके बाद जो है ये डाइवर्ट हो जाएगा, तीन पाथवे होते हैं इसके, ठीक है। कौन कौन से हैं, एक तो जो हमारे अंदर होता है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ओ टू लिख दिए मैंने एरो के ऊपर कि इसकी प्रेजेंस में हो रहा है। ये कहाँ होता है, ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर।
माइटोकॉन्ड्रिया आपने पढ़ा होगा, क्या बोलते हैं, power house of the cell. यहाँ पे पावर हाउस क्यों बोला जाता है इसे? क्योंकि इसमें एनर्जी प्रोड्यूस होती है जो यहाँ रेस्पिरेशन से बनती है। ओके, तो माइटोकॉन्ड्रिया में ये होती है, इसमें बनेगी सी ओ टू और वाटर बनेगा और बहुत सारी क्या निकलेगी, एनर्जी। एनर्जी बनाने के लिए ही सारा रेस्पिरेशन की सारी प्रोसेस हो रही है ये, ठीक है। तो ये तो था एरोबिक रेस्पिरेशन, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है, ठीक है। अब जो दूसरे वाला रेस्पिरेशन है पायरुवेट से हम बात करें एनारोबिक रेस्पिरेशन की। Anaerobic respiration in oxygen absence, यहाँ पे ओ टू जो है एब्सेंट है, ठीक है, ओ टू की एब्सेंस में ये हो रहा है, तो इस केस में क्या बनेगा, इथेनॉल बनेगा और साथ में सी ओ टू बनेगी, वाटर नहीं बनेगा स्टूडेंट्स, तो एनर्जी निकल जाएगी, ठीक है। ये होता है ईस्ट में, ये आपको ध्यान रखनी है बात, किसमें होता है, ईस्ट में। फंगस होती है अलग अलग टाइप की, उनके अंदर होता है ये, ठीक है। उसके बाद हम बात करें अपना जो रेस्पिरेशन की थर्ड टाइप है वो होती है स्टूडेंट्स हमारी मसल सेल्स में, ह्यूमन बींग्स में भी होती है, मसल्स में, ठीक है। ये जो होता है ऑक्सीजन डेफिशिएंसी में होता है, लैक ऑफ ऑक्सीजन होती है, लैक ऑफ ओ टू, कम होती है ऑक्सीजन, होती जरूर है, कम होएगी। तो इस केस में बनेगा स्टूडेंट्स लैक्टिक एसिड, क्या बनेगा, लैक्टिक एसिड बनेगा और बहुत सारी एनर्जी निकलेगी। तो लैक्टिक एसिड भी एक थ्री कार्बन का कंपाउंड है, तो ये स्टूडेंट्स थ्री कार्बन से थ्री कार्बन का ही बन गया कंपाउंड। यहाँ सी ओ टू की बात करें तो एक कार्बन आया है सी ओ टू में और तीन कार्बन का पायरुवेट था, तो ये इसके जो बचे हुए दो कार्बन है वो कहाँ चले गए। तो स्टूडेंट्स आपको ये समझना होगा कि सी ओ टू के तीन मॉलिक्यूल यहाँ बनेंगे, ठीक है। अब जो इथेनॉल है, इथेनॉल होता है, इसका फॉर्मूले की बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है C two H five O H. Carbon compound वाले आपके चैप्टर में आ जाएगा डिटेल से। तो दो कार्बन है यहाँ पे और एक कार्बन सी ओ टू में, तो ये तीन कार्बन इसके पायरुवेट के यहाँ पूरे होंगे। यहाँ तीन कार्बन डायरेक्ट हैं, यहाँ पे सी ओ टू में एक कार्बन है तो सी ओ टू के तीन मॉलिक्यूल बनेंगे, ये आपको समझना होगा। तो ये है आपका जनरल पाथवे। किस चीज़ का जनरल पाथवे है? ग्लूकोज के ब्रेकडाउन का। तो यहाँ लिखेंगे हम ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज। ये आपका एक क्वेश्चन भी है एक्सरसाइज में, डायरेक्ट है कि ग्लूकोज के ब्रेकडाउन के डिफरेंट पाथवे आप एक्सप्लेन करें, ठीक है, ग्लूकोज बाय वेरियस पाथवेज। तो ये ग्लूकोज ब्रेकडाउन के पाथवे हैं, ये आपको समझ आ गए होंगे। ओके, तो इसमें आपको ये ध्यान रखना है स्टूडेंट्स कि जो ईस्ट वाला होता है, मैंने आपको बताया था कि ईस्ट बाहर न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करती है, वहीं डाइजेस्टिव एंजाइम अपने सिक्रिएट करेगी। तो ईस्ट जो है उसके अंदर इथेनॉल बनेगा, CO2 और एनर्जी बनेगी। ये एक एनारोबिक रेस्पिरेशन है और इसे फर्मेंटेशन भी बोलते हैं, ठीक है। ये एरोबिक रेस्पिरेशन है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रहा है। और ये प्रोसेस स्टूडेंट्स ग्लूकोज से पायरुवेट बनना, ये सभी के साइटोप्लाज्म में हो रहा है, चाहे कोई भी केस हो ये साइटोप्लाज्म में होगा, ठीक है। ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर सभी सेल्स के माइटोकॉन्ड्रिया में, और ये जो सिर्फ हमारी मसल्स में होता है स्टूडेंट्स, आप ये ध्यान रखना। जैसे कई बार हम क्या करते हैं, रनिंग कर रहे हो या कोई हैवी एक्सरसाइज कर रहे हो, उस टाइम पे सांस लेने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है। ऐसा लगता है कि जितनी रिक्वायरमेंट हमें एनर्जी की है उतनी फास्टली रेस्पिरेशन नहीं हो रहा है, उतनी एनर्जी नहीं प्रोड्यूस हो रही। तो बॉडी क्या करती है उस सिचुएशन को कोप अप करने के लिए, वो जो हमारी मसल्स हैं, मसल्स के अंदर ये होने लग जाता है ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी में रेस्पिरेशन। तो इस केस में क्या होता है, मसल्स के अंदर कम ऑक्सीजन से ही लैक्टिक एसिड बन जाएगा और एनर्जी निकलेगी। तो आपने देखा होगा कई बार क्रैम्प्स पड़ जाते हैं मसल्स में, क्रैम्प्स का पेन भी होता है हल्का, तो वो इस लैक्टिक एसिड की प्रेजेंस की वजह से है, ये आप ध्यान रखना। यहाँ एनर्जी बनती है लेकिन बहुत कम बनेगी, तो वो मजबूरी में बनाई गई, ये समझो आप। वैसे बड़ी क्लासेस में आएगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ यहाँ इस केस में बनते हैं बस दो एटीपी, बहुत ही कम एनर्जी बनती है, और इस केस में अड़तीस एटीपी के आसपास बनते हैं, ठीक है। एटीपी क्या है? एटीपी मैं अभी आपको बताऊँगी, ये एक एनर्जी करेंसी है। क्या है स्टूडेंट्स? ये एक एनर्जी करेंसी है। जैसे आपकी उसकी जो करेंसी है इंडिया की रुपए, उसी में जितने भी आपके जो पूरी इकोनॉमी है उसी के अकॉर्डिंग चलती है। तो यहाँ पे एनर्जी की जो करेंसी हमारी बॉडी में वो एटीपी है, तो पूरी एनर्जी के जो प्रोसेसेस हैं वो एटीपी के अकॉर्डिंग चलेंगी। अब अगर हम एटीपी की यहाँ बात भी करें डिटेल में तो मैं आपको बता देती हूँ। एक तो इसकी फुल फॉर्म क्या है, एटीपी होती है स्टूडेंट्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वैसे ये topic, adenosine triphosphate, adenosine triphosphate. वैसे आप डिटेल में इसे प्लस वन में जाके पढ़ेंगे अगर आप बायो चूज करते हैं मेडिकल स्ट्रीम, ओके। तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है, ये एक एनर्जी करेंसी है, सेलुलर एनर्जी करेंसी बोलते हैं। तो ये बनती है सभी में। आप ये कह लो जैसे आपके पास जो नॉर्मल एनर्जी होती है, लाइट एनर्जी होती है, बैटरी आपके घरों में जो ये चलती है इलेक्ट्रिसिटी है, या एक बैटरी से आप बहुत सारी चीज़ें चला सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी से, पंखे भी चलते हैं उसी से, भाई कूलर भी उसी से चलेगा, मैकेनिकल एनर्जी बन रही है, नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा, ठीक है। एसी में अलग एनर्जी है, फ्रिज के अंदर अलग एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, वो प्रेस के अंदर हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। तो इसी तरीके से जो हमारी एटीपी है वो भी डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ करने के लिए यूज़ होती है। चाहे आप मतलब मसल्स की कॉन्ट्रेक्शन करवा लो, मसल्स की रिलैक्सेशन इससे होगी, प्रोटीन हमारी बॉडी में बन रहा है तो वो इससे बनेगा, कोई नर्व चल रही है कि हम सोच रहे हैं वो सारी नर्व कंडक्शन इससे होगा, ठीक है। तो हमारी बॉडी में कोई भी एक्टिविटी है, मैं बोल रही हूँ तो बोलने के लिए भी मेरी जो एनर्जी यूज हो रही है तो वो एटीपी है आपकी। आप पढ़ रहे हैं तो उसमें भी कुछ ना कुछ एनर्जी कंज्यूम हो रही है, ब्रेन वर्क कर रहा है तो वो भी इन किस फॉर्म में यूज हो रही है, एटीपी की फॉर्म में यूज हो रही है। ओके, कई जगह आपको एडीपी लिखा मिलेगा, तो एडीपी क्या है स्टूडेंट्स, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट है, उसमें दो फॉस्फोरस है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसमें तीन है। तो कई बार एडीपी एक फॉस्फोरस के साथ रिएक्शन करके एटीपी ही बना देता है, ठीक है। तो इस केस में फॉस्फेट ऐड हो रहे हैं तो इस केस में एनर्जी यूज हो रही है, और अगर उल्टा होगा एटीपी से एडीपी बन जाएगा, एडीपी और साथ में फॉस्फेट निकल जाएगा, तो इस केस में एनर्जी निकलती है बहुत सारी, ठीक है। यहाँ एनर्जी यूज हो रही है क्योंकि बॉन्ड बन रहा है, ये आप आगे भी पढ़ेंगे। ओके, तो ये था आपका एटीपी के बारे में, और ये था आपका ग्लूकोज के जो डिफरेंट पाथवे हैं। आपको ये समझ आ गया होगा स्टूडेंट्स। अब इसमें एक दो एक्टिविटी दी हुई है आपके टॉपिक से रिलेटेड, उन्हें देखते हैं हम। ये देखिए स्टूडेंट्स, ये आपको एक एक्टिविटी दिखाई हुई है कि आपने दो टेस्ट ट्यूब ले ली और दोनों टेस्ट ट्यूब में लाइम वाटर लेंगे। लाइम वाटर मैंने आपको पीछे कई बार बताया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन। तो इसमें एक में तो सिरिंज लेंगे और सिरिंज से सी ओ टू डाल रहे हैं, और एक में हम क्या करेंगे, एक्सपायर करेंगे, मतलब ब्रीदिंग आउट, हम सी ओ टू को एक्सहेल करेंगे, एक्सहेल वर्ड यूज करते हैं, तो एक्सहेलेशन करेंगे, सांस को बाहर की ओर छोड़ेंगे, ठीक है। तो हम क्या देखते हैं दोनों में, यहाँ पे सी ओ टू डाल रहे हैं किससे, सिरिंज से, या पिचकारी ले लो आप घर में अगर एक्सपेरिमेंट करते हैं तो, और यहाँ पे मुंह से सी ओ टू डाल रहे हैं हम। वो देखो मैं आपको बताती हूँ कि अगर हम अंदर सांस लेते हैं, ब्रीदिंग इन होती है तो उसमें ऑक्सीजन अंदर जाती है, और सांस बाहर छोड़ते हैं ब्रीदिंग आउट, उस केस में सी ओ टू निकलती है। तो सी ओ टू डाल रहे हैं हम ये मुंह से सांस छोड़ के, तो हमें, हमें चेक करना है कि दोनों में क्या चेंज आएगा लाइम वाटर के कलर में। तो स्टूडेंट्स ये सी ओ टू के केस में मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि टर्न्स लाइम वाटर मिल्की। अब हमें ये देखना है, एक्टिविटी में ये कह रहे हैं कि कौन से केस में लाइम वाटर का कलर मिल्की जल्दी हो जाएगा। मैं आपको बता देती हूँ डायरेक्ट आंसर, आप वैसे इसे घर पे करके देख सकते हैं, बहुत easy है। तो इस केस में जल्दी होगा वाटर का, इसका लाइम वाटर का कलर मिल्की। क्यों होगा? क्योंकि एयर में उतनी सी ओ टू प्रेजेंट नहीं है कि आप सिरिंज से पिचकारी से डालेंगे तो थोड़ी कम होती है, आपको पता ही है point zero three percent C O two present है बस आपके एटमोसफियर में, लेकिन मुंह से काफ़ी सी ओ टू निकलती है अगर हम सांस छोड़ते हैं तो, तो ये जल्दी हो जाएगा आपका क्या, लाइम वाटर मिल्की। तो ये थी आपकी एक्टिविटी। देखिए ये आपकी, क्योंकि जब हम रेस्पिरेशन करते हैं तो सी ओ टू निकलती है और वो सी ओ टू लाइम वाटर को मिल्की कर रही है। एक और एक्टिविटी इन्होंने दे रखी है, उन्होंने क्या दे दिया कि भाई शुगर सॉल्यूशन में कहीं पे भी आप शुगर सॉल्यूशन ले लो और शुगर सॉल्यूशन के अंदर ईस्ट डाल दिया आपने, इसमें ले लिया था शुगर, क्या ले लिया था? शुगर, और उसमें ऐड कर दी है ईस्ट। तो इसमें आप क्या देखेंगे, अगर आप कुछ देर बाद क्या नोटिस करेंगे, लाइम वाटर को जो ये से सॉल्यूशन बनेगा और एक गैस निकलेगी, एक गैस निकलेगी। दूसरे कंटेनर में आपने ले लिया लाइम वाटर, ठीक है, इसमें क्या ले लिया आपने? लाइम वाटर। तो क्या ये गैस लाइम वाटर को मिल्की कर देगी? बिल्कुल कर देगी स्टूडेंट्स, क्योंकि ईस्ट अगर है, शुगर है, शुगर मीन्स ग्लूकोज, ईस्ट ये है, तो ये वाला पाथवे फॉलो होगा। ईस्ट का, ईस्ट जो है रेस्पायर करेगी, रेस्पिरेशन करेगी, तो इथेनॉल बनाएगी और CO2 निकलेगी, तो CO2 gas यहाँ निकलेगी, which turns lime water milky, और एक और आपका प्रोडक्ट बनेगा इथेनॉल। तो एक ये एक्टिविटी और आपकी दी हुई है अलग से, ठीक है। तो ये मैंने आपको समझा दिया कि शुगर में इस डालते ही लाइम वाटर को मिल्की कर देगी, क्योंकि वहां पे CO2 बन रही है, ठीक है, और इथेनॉल भी यहाँ बन जाएगा। ओके, देखिए स्टूडेंट्स, एक और एक्टिविटी आपकी दी हुई है, मैं सारी एक्टिविटी करवाती हूँ ताकि कोई भी पॉइंट NCERT का ना छूट जाए। अगर आपको डीपली पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो ये देखिए एक्टिविटी 6.6, इसमें क्या कह रहे हैं आपका कि कोई एक्वेरियम है, एक्वेरियम में फिश होती हैं, आपने अक्सर देखी होंगी कहीं पे भी, कोई कोई घर में भी रखते हैं इसे। तो हाँ, ये क्या कह रहे हैं कि वो फिश है जो अपना पानी के अंदर माउथ को ओपन एंड क्लोज करती हैं और अपनी गिल स्लिट्स को। तो आप चेक करिएगा कि कितनी बार वो एक मिनट में मुंह को खोलती हैं और बंद करती हैं, और कितनी बार वो अपने गिल स्लिट्स को साथ में खोलती और बंद करती हैं। क्या सेम टाइम पे मुंह खुलेगा और सेम टाइम पे गिल स्लिट खुलेंगी, ये आपको चेक करना है। और साथ में आपको ये भी चेक करना है कि एक मिनट में हम कितनी बार सांस लेते हैं, काउंट करना है नंबर को। तो ये काउंट करने से क्या पता चलेगा स्टूडेंट्स, आप अपने घर पे या कहीं पे भी आपको एक्वेरियम मिले वहाँ आप इसे करके भी देख सकते हैं, बहुत easy है। तो इसमें हमें ये पता चलेगा कि जो रेट ऑफ ब्रीदिंग है वो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में बहुत फास्टर होती है in comparison to terrestrial organism. Students, मैं आपको बता देती हूँ कि हम वी ह्यूमन बींग्स, हम जो हैं टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं, बिकॉज हम कहाँ रहते हैं, ज़मीन पे रहते हैं, और जो पानी में रहते हैं उन्हें एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं। तो ज़मीन पे रहने वालों की बजाय जो पानी में रहने वाले हैं उनके पास एक कमी होती है किस चीज़ की, थोड़ी बहुत हमारे कंपैरिजन में, वैसे तो नहीं है लेकिन हमसे कंपेयर करें तो ऑक्सीजन की, क्योंकि उन्हें डिजोल्ड ऑक्सीजन मिलती है, एच टू ओ जो वाटर में जो ऑक्सीजन है डिजोल्ड मिलती है, हमें एयर में मिल रही है ऑक्सीजन, एयर में तो बहुत ज़्यादा है लेकिन वाटर में इतनी नहीं होती, तो इसलिए उन्हें अपनी बॉडी रिक्वायरमेंट्स पूरी करने के लिए जल्दी जल्दी सांस लेना पड़ता है, तो बहुत फास्ट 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 वो सांस लेते हैं, तो इसलिए वो माउथ को हमारे कंपेरिजन में बहुत ज़्यादा बार खोलेंगे, ठीक है, ज़्यादा बार वो पानी को अंदर लेंगे। और उनमें क्या प्रोसेस है, हम तो सीधा ऑक्सीजन को सांस में अंदर ले रहे हैं, उनमें क्या होता है स्टूडेंट्स एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स में, वो पानी को अपने अंदर लेते हैं सीधा, और वो पानी गिल स्लिट्स तक चला जाता है। हमारे अंदर लंग्स होते हैं रेस्पिरेशन के लिए, उनमें गिल्स होते हैं और वो गिल्स तक पानी जाता है और वहां से ऑक्सीजन उसमें से एब्जॉर्ब हो जाती है, ठीक है।
तो ये थी आपकी एक्टिविटी। ये क्वेश्चन भी दिया हुआ है पीछे कि जो फिशेज हैं या कोई भी एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है, rate of breathing in that organism is much faster than in much faster than terrestrial organisms. ठीक है, अब ये हो गया स्टूडेंट्स आपका एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में और ग्लूकोज के डिफरेंट पाथवे। अब अगर हम प्लांट्स में रेस्पिरेशन की बात करें तो प्लांट्स में स्टूडेंट्स मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि स्टोमेटा होते हैं, स्टोमेटल एपरेटस होता है, वहीं से गैसियस एक्सचेंज होगा CO2 का और ऑक्सीजन का गैसियस एक्सचेंज। ओके, तो उसमें आपको बस सिर्फ एक बात ध्यान रखनी है कि डे टाइम पे और नाइट टाइम पे वहाँ पे क्या होता है, एक तो डे टाइम का आपको देखना है और एक नाइट टाइम का आपको दे, आपको देखना है। डे टाइम पे स्टूडेंट्स वहाँ आराम से प्लांट्स को क्या मिलती है, सनलाइट मिलती है। अगर हम प्लांट्स में बात कर रहे हैं रेस्पिरेशन की, तो दिन के टाइम पे उन्हें सनलाइट मिलती है और रेस्पिरेशन एक अलग प्रोसेस है जिसमें वो CO2 निकालते हैं ग्लूकोज को यूज़ करके और ऑक्सीजन को यूज़ करके, और फोटोसिंथेसिस बिल्कुल अलग प्रोसेस है। तो डे टाइम पे वहाँ पे फोटोसिंथेसिस भी होता है और रेस्पिरेशन तो 24 घंटे होता है, सांस तो हर कोई प्लांट्स भी 24 घंटे लेंगे। तो जो रेस्पिरेशन में CO2 इवोल्व हुई है ना, मैंने अभी पीछे वाले Pathways में बताया, वो फटाफट फोटोसिंथेसिस में यूज हो जाएगी, तो कोई CO2 नहीं निकलती दिन के समय में। और जो फोटोसिंथेसिस में रिलीज होती है ऑक्सीजन, पूरी ओवरऑल प्रोसेस में ऑक्सीजन रिलीज होगी। लेकिन अगर रात की बात करें, रात में सनलाइट नहीं होती तो जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस है वो नहीं होती, सिर्फ आपका क्या होगा उस केस में रेस्पिरेशन होगा, और रेस्पिरेशन में निकलती है स्टूडेंट्स CO2। तो रात के समय पे ज़्यादातर प्लांट्स में सी, अ, CO2 इवोल्व करते हैं प्लांट्स, तो रात के टाइम पे उनके पास बैठना इतना भी फायदेमंद नहीं है, और दिन के टाइम पे वो क्या इवोल्व करते हैं, ऑक्सीजन। ठीक है, ये आप समझ गए होंगे क्यों, क्योंकि रेस्पिरेशन से यहाँ जो निकलेगी वो ये यूज़ कर लेते हैं in the process of photosynthesis. उसके अलावा जो स्टोमेटल एपरेटस है, इनके रेस्पिरेशन में यही आता है। स्टोमेटल रेस्पिरेशन, स्टोमेटा के थ्रू जो रेस्पिरेशन है वो मैं आपको पीछे बता चुकी हूँ। और स्टोमेटा से जो गैसियस एक्सचेंज है वो कौन सी प्रोसेस से होता है, डिफ्यूजन से। ये बात आपको ध्यान रखनी है, किससे होता है, डिफ्यूजन से। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स ह्यूमन बीइंग के रेस्पिरेटरी सिस्टम की। मैं इसी वीडियो में कवर कर लेती हूँ। तो अब देखिए diagram बनाइएगा आप मेरे साथ साथ। ये आपका नोस्ट्रिल है, नोस्ट्रिल से ठीक है, यहाँ से आपका माउथ होगा, तो ये इस तरीके से गई। अब देखिए मैं आपको ये बता देती हूँ, नोस्ट्रिल है तो वो तो सांस वाली नली तो ऐसे जाएगी जो आपकी ये विंड पाइप है, ठीक है, और मुंह से खाना जा रहा है तो वो ऐसे जाएगा अलग से। ये होगी आपकी फूड पाइप और ये होगी आपकी विंड पाइप, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ये तो होगी फूड पाइप, ये होगी विंड पाइप। तो फूड पाइप तो स्टूडेंट्स जैसे ये आपका डायफ्राम है, डायफ्राम मैंने आपको बताया था पीछे, क्या बताया था? डायफ्राम बताया था। तो चेस्ट में ही ये विंड पाइप होगी, चेस्ट में ही आगे की ओर, यही आगे जाके बाइफर्केट होके क्या प्रेजेंट होंगे चेस्ट में ही? लंग्स होंगे, ठीक है, इस तरीके से। लेकिन जो फूड पाइप है वो इस पूरे डायफ्राम को क्रॉस करती है। पूरे डायफ्राम को क्रॉस करने के बाद यहाँ स्टमक स्टार्ट होता है, फिर इंटेस्टाइन, इस तरीके से। ये आपको ध्यान रखना है। पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम होता है एब्डोमिनल कैविटी में प्रेजेंट। जैसे ये कौन सी कैविटी है? एब्डोमिनल कैविटी, और इससे डायफ्राम से ऊपर वाली है चेस्ट कैविटी। अब देखिए ये एक दूसरे को क्रॉस कर रही है, इसी वजह से हम कहते हैं कि मुंह से भी सांस ले सकते हैं। तो ये जो पोर्शन है, ये जो कॉमन पोर्शन है कि जहां से एयर भी जाती है और जहां से फूड भी जाता है, इसको बोलते हैं फेरिंग्स। क्या बोलते हैं इसे? फेरिंग्स, ठीक है। तो ये फेरिंग्स होता है और विंड पाइप की एंट्री पे ही यहाँ ग्लोटिस एपिग्लोटिस होते हैं, ताकि इस ढक्कन को, ये लिड लाइक स्ट्रक्चर इसको बंद कर दें और फूड यहाँ आराम से चला जाए, यहाँ ना फंसे, ठीक है। तो ये हो गया आपका फेरिंग्स। अगर हम अपने डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम में चलते हैं आगे की ओर। तो इसमें क्या होगा स्टूडेंट्स, यहाँ ये इधर क्रॉस कर जाएगी, यहीं फेरिंग्स होता है, ग्लोटिस एपिग्लोटिस आ जाएंगे यहीं पे। तो उसके बाद आ गई है आपकी विंड पाइप। विंड पाइप में कार्टिलेज होते हैं, फिर ये आगे जाके बाइफर्केट कर गई किसमें, ब्रोंकस में, प्राइमरी ब्रोंकस और सेकेंडरी ब्रोंकस। तो ये हम बना लेते हैं यहाँ पे लंग्स। लंग्स कुछ कुछ ऐसी शेप होती है स्टूडेंट्स लंग्स की, और जो लेफ्ट वाला लंग है उसमें एक कैविटी प्रेजेंट होती है। देखो यहाँ से मैंने कट दिखाया है क्योंकि यहाँ पे हार्ट सिचुएटेड होता है। कौन सा ऑर्गन होता है स्टूडेंट्स यहाँ पे? हार्ट। तो नीचे दिखा देते हैं ये आपका डोम शेप डायफ्राम। ये diagram बिल्कुल easy है इसको बनाना। अब देखिए ये जो है ये, ये डिवाइड होती चली जाती है पूरे के पूरे लंग्स में, और ज़्यादा फाइनर और फाइनर ट्यूब्स में डिवाइड होती रहती है ये, ठीक है। तो ये था आपका, ये आपका था, इस तरीके से रिंग्स होती हैं। हम क्या पढ़ रहे हैं? रेस्पिरेटरी सिस्टम्स। इनको बोलते हैं स्टूडेंट्स कार्टिलेजिनस रिंग्स। ये कार्टिलेजिनस रिंग्स का भी बताऊंगी मैं। ये कोलैप्स नहीं होने देती इसको, पूरी एयर ट्रैक्ट को, ठीक है। देखो ये हो गया आपका human respiratory system, human respiratory system. Easy है diagram बिल्कुल।
Human respiratory system. ठीक है, आप अब इसमें देखिएगा, अब इसमें हम लेबलिंग कर लेते हैं। ये तो है डायफ्राम, ये स्पेलिंग होगी डायफ्राम की, डायफ्राम हो गया। अब ये आपको ध्यान रखना है, ये तो है स्टूडेंट्स लेफ्ट लंग, कौन सा लंग है ये? लेफ्ट लंग, और ये है आपका राइट लंग। मैंने आपको बताया था अपनी बॉडी पे लगा के देखिएगा तो आपके लेफ्ट हैंड साइड वाला फिर लेफ्ट होगा। यहाँ होती है cardiac notch, cardiac notch means heart is present here. जो लेफ्ट लंग है उसमें हार्ट ने बनाया हुआ है एक स्पेस अपनी प्रेजेंस के लिए, ठीक है। तो ये क्या है? ये है हार्ट। मैंने रफ सा diagram दिखाया हार्ट का, कंफ्यूज नहीं करना है इसे खुद को। तो और ये क्या है स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपके होते हैं नोस्ट्रिल, नोस्ट्रिल, दो नोस्ट्रिल हैं। ये है माउथ, यहाँ पे फेरिंग्स प्रेजेंट होगा। उसके बाद फेरिंग्स के बाद यहाँ पे एक बॉक्स होता है आगे आपके ट्रेकिया में, ठीक है, इसको बोलते हैं लैरिंग्स। क्या बोलते हैं? लैरिंग्स। वॉइस बॉक्स है, यहाँ से आपकी वॉइस क्रिएट होती है। फेरिंग्स वाली जगह पे ग्लोटिस, एपिग्लोटिस होते हैं, यहाँ एपिग्लोटिस मैंने रेस्पिरेशन उसमें डाइजेशन वाले में बताया था। और ये जो रेड कलर की रिंग्स बनाई है मैंने, these rings are called cartilaginous rings, cartilaginous rings, okay. उसके बाद ये आ गया आपका, ये पूरी जो पाइप है विंड पाइप, इस विंड पाइप को बोलते हैं ट्रेकिया। क्या बोलते हैं विंड पाइप को? ट्रेकिया, विंड पाइप है, ओके। ये विंड पाइप को ट्रेकिया बोलेंगे। उसके बाद देखिए ये जो पहली बार डिवाइड किया है ट्रेकिया ने, इन्हें बोलेंगे students primary bronchus. Primary bronchi plural हो जाएगा और ब्रोंकस सिंगल के लिए यूज हो रहा है। अब प्राइमरी ब्रोंकस फिर आगे डिवाइड कर रहा है, इसको बोलेंगे सेकेंडरी ब्रोंकस, ठीक है। और ज़्यादा ये डिवाइड कर रहा है टर्शरी ब्रोंकस। उसके बाद और ज़्यादा डिवाइड कर रहा है, इनको बोलते हैं स्टूडेंट्स ब्रोंकियोल्स। ब्रोंकियोल्स के बाद फिर फर्दर डिवीजन हो रही है अगर, तो उनको बोलते हैं रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स।
रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल्स। उसके बाद फिर फर्दर डिवीजन टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स, ठीक है। अब टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स के बाद अब क्या आता है, इसके बाद जितनी भी डिवीजन होंगी स्टूडेंट्स, यहाँ पे बैलून लाइक स्ट्रक्चर्स बनी होती हैं, इस तरीके से ये बैलून लाइक स्ट्रक्चर्स बन गई हैं, ये बन गई हैं बैलून लाइक स्ट्रक्चर्स, ठीक है। इसमें से अब इन बैलून लाइक स्ट्रक्चर्स को बोलते हैं एल्वेलाई। और ये जो बैलून लाइक स्ट्रक्चर हैं इनका एक ये कवरिंग में प्रेजेंट होती हैं जिसे कहते हैं सेक, एल्वेलर सेक। तो देखिए आप इसे, ये क्या है, ये है एल्वेलर सेक। ये रेड कलर का मैं मेंशन कर देती हूँ, एल्वेलर सेक। और जो ये ऑरेंज कलर की मैंने बैलून लाइक दिखाई है, these are alveoli, alveoli plural है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये है आपकी साइट ऑफ रेस्पिरेशन। यहाँ जाके क्या होगा, यहाँ रेस्पिरेशन होगा, सेम नेटवर्क दूसरे लंग में होगा, ऐसे ही बिल्कुल सेम बना लीजिएगा आप इस केस में भी, इस लंग में भी। अब देखिए नोस्ट्रिल से एयर आएगी, यहाँ से एयर आती है फेरिंग से होती हुई, एपिग्लोटिस ग्लोटिस से होती हुई विंड पाइप में आ गई, माउथ से भी आ सकती है एयर, लेकिन nostril respiration is much better than mouth respiration, क्योंकि देख स्टूडेंट्स नोस्ट्रिल्स में क्या होता है, हेयर ग्रोथ होती है आपकी नोज के अंदर, जिससे फिल्टर हो जाती है एयर, फिल्टर हो जाती है, जो डस्ट पार्टिकल्स होंगे वो वहीं रह जाते हैं। और म्यूकस भी होता है, तो म्यूकस कोई बैक्टीरिया वगैरह या कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म साथ में आ रहा है एयर के, तो उनको एंट्रैप कर लेता है म्यूकस। उसके बाद एक और ख़ास बात होती है नोस्ट्रिल से रेस्पिरेशन की कि थोड़ी एयर गर्म हो जाती है, मुंह से रेस्पिरेशन से ठंडी हवा अंदर जाती है, तो जिनको कोई ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, एलर्जी वगैरह है, उनके लिए काफ़ी दिक्कत है, नाक से सांस लेना चाहिए उन्हें। अब ये एयर गई है लैरिंग्स से होते हुए, तो लैरिंग्स में, अ, वाइब्रेशन होगी, जो यहाँ पे वोकल कॉर्ड्स होते हैं वो वाइब्रेट करेंगे, तो उससे वॉइस आपकी क्लियर, क्रिएट होती है, आवाज़ यहाँ पैदा होगी। तो उसके बाद एयर गई है प्राइमरी ब्रोंकस में ट्रेकिया से। ये रेड कलर की रिंग्स मैं आपको बता रही हूँ, इन्हें बोलते हैं कार्टिलेजिनस रिंग्स। ये इस तरीके से जो जैसे पाइप है आपकी, ये पाइप है, उसे ये फूड विंड पाइप जैसे है, इसको मतलब पूरे को मजबूत सी करके रखेगी, कोलैप्स ना होता कि ये ऐसे ना हो जाए कि भाई ये, ये जो पाइप है ये यूं ना हो जाए, एयर जाने के लिए स्पेस बना रहे, कोलैप्सिंग से बचाएंगी कार्टिलेजिनस रिंग्स। फिर प्राइमरी ब्रोंकस, फिर डिवीजन डिवीजन होती चली जाएंगी भाई, एक से दो, दो से चार, इस तरीके से और छोटे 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 नेटवर्क सा बन जाएगा। पहले वाली प्राइमरी है, उसमें से जो ब्रांच निकलेंगी सेकेंडरी, उसमें से ब्रांच टर्शरी, उसमें से जो ब्रांच निकलेंगी ब्रोंक्यूल्स, अगली ब्रांचेस को रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल्स, और उसमें से भी जो ब्रांचेस निकलेंगी टर्मिनल ब्रोंक्यूल्स, ठीक है। अब उसके बाद बैलून लाइक स्ट्रक्चर आती है एंड में, सबसे लास्ट में, इन्हें बोलते हैं एल्वेलाई। और एल्वेलाई एक सेक में प्रेजेंट होती है, रेड कलर का मैंने दिखाया है, ऑरेंज कलर की एल्वेलाई और रेड कलर का जो सेक दिखाया है उसे बोलते हैं एल्वेलर सेक। भाई उसके अंदर एक ये थैला सा है जिसमें एल्वेलाई प्रेजेंट होती है।
ठीक है, तो ये आपका क्लियर हो गया होगा। एल्वेलाई जो है स्टूडेंट्स, एल्वेलाई को बोलते हैं क्या? साइट ऑफ रेस्पिरेशन। ये आपका एल्वेलाई हमेशा कहलाएंगी साइट ऑफ रेस्पिरेशन। इधर मैंने आपको बता ही दिया था यहाँ रेस्पिरेशन होगा। और जैसे मैंने आपको पीछे बताया था विलाई का, कि विलाई में बहुत ज़्यादा ब्लड वेसल्स होती हैं तो वहाँ से फूड एब्जॉर्ब होगा और ब्लड में चला जाएगा। तो एल्वेलाई में भी ऐसे ही बहुत ज़्यादा ब्लड वेसल्स होती हैं। तो जो हमने ब्रीदिंग से जो ऑक्सीजन ली है वो एल्वेलाई में ब्लड में चली जाएगी और ब्लड उसे बॉडी के हर एक पार्ट तक पहुंचा देगा। ठीक है, और जो यहाँ सी ओ टू क्रिएट हुई है बॉडी के पार्ट में, वो ब्लड लेके आएगा और यहाँ से वो वापस निकल जाएगी। डिटेल में इतना ज़्यादा हम नहीं जा रहे हैं क्योंकि ये आपका प्लस वन में आएगा Human Respiratory System, बहुत ज़्यादा डिटेल में आप उसे पढ़ेंगे। तो एल्वेलाई पे रेस्पिरेशन होता है। अब इसमें एक बात आप ध्यान रखना, जैसे मैंने बताया था विलाई का सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, ऐसे ही यहाँ एल्वेलाई में भी सरफेस एरिया ज़्यादा होता है ताकि मैक्सिमम जो एयर का है, ऑक्सीजन का है, एब्जॉर्प्शन हो सके। ओके, तो ये था स्टूडेंट्स आपका Human Respiratory System. अब मैं आपको एक खास बात बता देती हूँ कि जो ये एल्वेलाई है, अगर इनको स्प्रेड कर दें, पूरी की पूरी सारी एल्वेलाई ऐसे खोलते चले जाएं तो करीब 80 स्क्वायर मीटर, 80 स्क्वायर मीटर एरिया कवर कर लेती हैं ये। ठीक है, तो गैसियस एक्सचेंज होता है यहाँ, क्या होता है एल्वेलाई पे? गैसियस एक्सचेंज। गैसियस एक्सचेंज की साइट पूछ लेते हैं, इवन आपके जो नीट एग्जाम है ना उसमें भी आ जाता है ये क्वेश्चन। और देखिए यहाँ हमारे अंदर एक अलग से सिस्टम बना हुआ है, रेस्पिरेटरी सिस्टम, क्योंकि हमारे में मैंने पीछे बताया था यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में डिफ्यूजन से रेस्पिरेशन हो जाएगा, हमारे में नहीं हो पाएगा। और ये जो प्रोसेस है कि अगर यहाँ पे सी ओ टू और ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन ब्लड में जाएगी और ब्लड उसे लेके जाएगा। ब्लड में होता है स्टूडेंट्स पिगमेंट, कौन सा पिगमेंट होता है ब्लड में? हीमोग्लोबिन, एच बी, एच बी से लिखते हैं हीमोग्लोबिन। ये पिगमेंट होता है ब्लड के अंदर और ये लेके जाएगा ऑक्सीजन को कहाँ तक, ऑक्सीजन को कैरी करता है ये कहाँ तक, सेल्स तक, हमारी सभी सेल्स तक। ठीक है, क्योंकि डिफ्यूजन से तो इतनी दूर तक नहीं पहुंच पाएगा क्योंकि हमारी ह्यूमन बींग्स की काफ़ी कॉम्प्लेक्स बॉडी है, बहुत बड़ा शरीर है। अब, अ, ये ऐसा मानते हैं कि अगर डिफ्यूजन से पहुंचने लगे ना सारा ये ऑक्सीजन, तो करीब एक ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल को हमारे पैर के अंगूठे तक पहुंचने में तीन साल लग जाएंगे, डिफ्यूजन से अगर पहुंचाने लगे तो। इसलिए वो बहुत एक स्लो प्रोसेस है, छोटे ऑर्गेनिजम्स के लिए ही काफ़ी है। इस वजह से हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है। ये एक पिगमेंट है, ब्लड में होता है, रेड कलर का होता है, मापते भी हैं, बारह ग्राम एच बी है, तेरह ग्राम एच बी है पर डेसीलीटर ऑफ ब्लड होता है ये एच बी स्टूडेंट्स। तो वो चेक करते हैं कि थोड़ा फीमेल्स में कम भी होता है ब्लड, तो ये हम आगे ट्रांसपोर्टेशन वाले टॉपिक में करेंगे डिटेल में। तो ऑक्सीजन को कैरी करता है हीमोग्लोबिन, ये अपने से बाइंड करके रखता है। हीमोग्लोबिन की बहुत एफिशिएंसी है इसके साथ बाइंड करने की, बहुत एफिनिटी है। और सी ओ टू की बात करें कि सी ओ टू जो है सेल्स से वापस कहाँ कैसे आएगी, तो सी ओ टू बहुत, बहुत फास्ट डिजोल्व होती है, तो ब्लड में घुल जाएगी ये प्लाज्मा में, ब्लड के प्लाज्मा में।
कौन? CO2। CO2 blood के प्लाज्मा में घुल के आएगी, आएगी ब्लड से ही लंग्स तक। CO2 भी ब्लड से ही जाएगी, लेकिन ये एचबी के साथ बाइंड करके जाती है, और CO2 plasma में, ब्लड प्लाज्मा में डिजोल्व होके आएगी। ये दो थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि इसकी डिजोल्विंग कैपेसिटी ज़्यादा है। तो ये आपको ध्यान रखना है। बस हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो गया है। बस आपको ये ध्यान रखना, जैसे ही हम एक बात आपको मैं अच्छे से क्लियर कर दूं कि रेस्पिरेशन वो प्रोसेस है जो सेल्स में होएगी। क्या होती है स्टूडेंट्स रेस्पिरेशन? ये सेल्स में होता है कि भाई अभी जो मैंने पीछे तीन पाथवे बनाए, CO2 निकलेगी, एनर्जी निकलेगी, वाटर निकलेगा। लेकिन ब्रीदिंग, ब्रीदिंग होता है सांस लेना, कि अंदर सांस लेना और बाहर सांस छोड़ना, वो ब्रीदिंग है। सांस की जो प्रोसेस है, अंदर लेना और इनहेलेशन और एक्सहेलेशन, इनहेल करना अंदर ऑक्सीजन को और एक्सहेल करना CO2 को, वो ब्रीदिंग है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो जैसे ही हम जो है यहाँ पे क्या करें, क्या करते हैं, अंदर लेते हैं ऑक्सीजन को, तो सांस जब हम लेते हैं तो आपने देखा होगा चेस्ट कैविटी एक्सपेंड हो जाती है, फूल जाती है और डायफ्राम फ्लैट हो जाएगा। डायफ्राम अगर ऐसे है तो ऐसे हो जाएगा, क्योंकि चेस्ट कैविटी में ज़्यादा से ज़्यादा जगह बने ताकि ऑक्सीजन आ जाए, और चेस्ट थोड़ी ऊपर उठ जाती है। आप सांस लेके देखना अच्छे से, लंबी लंबी सांस। तो और जब हम छोड़ते हैं, एक्सहेल करते हैं, तो डायफ्राम और ज़्यादा कर्व्ड हो जाता है, ज़्यादा कन्वेक्स बन जाएगा और चेस्ट कैविटी नीचे दब जाती है। आप इसे करके देख सकते हैं। तो ये किस वजह से है? ये ताकि डिफ्यूजन से high concentration to low concentration air, air की ऑक्सीजन CO2 की मूवमेंट हो सके। तो ये था स्टूडेंट्स हमारा आज का topic human respiratory system, plants में रेस्पिरेशन और ग्लूकोज के डिफरेंट पाथवेज जो हैं रेस्पिरेशन के, वो हमने कर लिए हैं। तो स्टूडेंट्स अगर आपको समझ आया है तो आप मेरे चैनल को vigyan World को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि लॉकडाउन सिचुएशन में कोरोना वायरस के टाइम पे जो ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हम पढ़ रहे हैं सभी इसका फ़ायदा उठा सके और अपने एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर सके।